हेलो दोस्तों जैसे कि आप सबको बता है हमने प्रोग्लम बेस्ट ओन नंबर यूनिट के तीन चैप्टर कर लिये हैं नंबर स्रीज मिसिंग नंबर और ओर वन आउट हमारे तीनों चैप्टर हो गई है आज की किलास में हम एनालोजी का टोपिक करते हैं इनालोजी का टोपिक रिजन के बहुत टफ चैप्टर के बहुत जूबते होते हैं इसलिए यह जोड़ा सा तफ बन जाता है अब हम पहले यही समझते है कि एक से ज्यादा अंसर क्यों होते हैं आइये समझते है analogy के questions में क्या logic लगते है उसको समझने से पहले हम yes समझते है कि इस chapter के एक questions के multiple answer क्यों होते है एक से ज़्यादा answer हो सकते है इसके दो answer आ सकते है तीन answer आ सकते है इसके चार का answer आ सकते है इस questions को आप कभी भी without option नहीं करेंगे क्योंकि इस एक questions के कई answer हो सकते है हम समझते हैं कि इसके एक से ज़्यादा answer क्यों आते है देखिए जैसे ये questions है चार नो पच्चिस questions मारूँ अब हम इसको कहीं तरीके से कर सकते हैं हम सूच सकते हैं कि इसमें हो रहा होगा इंटू 2 पलस 1 यानि चार दूने 8 और एक 9 तो इसा हो सकता है कि यहां पर भी इंटू 2 पलस 1 हो 25 दूने 50 और 51 इस questions का answer हो सकता है कौन से पैत्रेट से कौन से logic से multiply के logic से multiply के logic से इस questions का answer 51 हो सकता है कैसे into 2 plus 1 और इधर भी into 2 plus 1 हम सो सकता है गी इसमें हुआ हो हो सकता है गी इसमें ये कर रखाओ यहाँ पर plus 5 कर रखाओ 4 और 5, no तो हो सकता है यहाँ पर भी plus 5 क्या हो यानि 25 और 5, 30 यानि इस questions का answer हमारा 30 भी हो सकता है कौन से logic से? add के logic से अब हम समझता है कि इसके और questions और options भी कैसे हो सकता है हो सकता है हम इसको ये समझे ले कि यहाँ पर 2 का रखो यहाँ पर 3 का रखो यहाँ पर 5 का रखो अब हो सकता है जैसे कि 2 का रख, 3 का रख 5 का रख, 6 का रख 2 से 1 बढ़ा कर 3 पांच से एक बढ़ाकर 6 का वर्ग 36 इसकोशन का आंसर हो सकता है कौन से लोजिक से स्क्वेर्स के लोजिक से अब क्या क्या कोई क्यूब का लोजिक भी लग सकता है इसमें अब हम देखते हैं कि क्यूब का लोजिक भी लग सकता है क्या यहां पर देखिए इसे हम 2 का वर्ख कह सकते हैं क्या ये 2 की Q के आसपास है बिल्कुल 2 का Q पलस 1 2 का वर्ख 4 2 का Q 8 और एक 9 इसी तरह यहाँ पर हो रहा होगा 5 का वर्ख और 5 का Q पलस 1 यानि 5 का Q 125 और 126 कोस्टन्स का अंसर हो सकता है कौन से लोजिक से Q के लोजिक से आंसर हम 5 और 7 का वर्ख 5 क के बार प्राइम नंबर यानि 7 का वर्ख इस लोजिक से इस Q का उनसर 49 भी हो सकता है कौन से लोजिक से प्राइम नंबर के लोजिक से अब जब एक्जाम में कोशन आएगा हम तो हम इसके तो हम इसको कौन से लोजिक से करेंगे अब हम इसको समझते हैं कि हमें सबसे पहले कौन से लोजिक को प्राइवटी देनी है इस कोशन इस चैप्टर के कोशन को कभी भी व करना सकता है हो सकता है इंटू FI 25 हो सकता है वर्ग हो रहा हो दो हती को निवा अंसन आएगा रहा digo छोड़ा है को कभी बहुता और हम समझेंगे ति सबसे पहले priority हमें कौन से options को कौन से logic को देनी analogy के questions में हमें सबसे पहले prime number का logic देखना है कहीं prime number का logic तो नहीं है क्या ये सब prime number है उसके बाद हमें अगर prime number का logic नहीं मिला तो उसके बाद हमें squares का logic देखना है क्या ये work है क्या ये squares है अगर squares का logic भी नहीं मिला तब हमें cube का logic देखना है अगर cube का logic भी नहीं मिला उसके बाद हमें multiply या division का logic देखना है गुणा या भाग का logic देखना है उसके बाद हम add और subtract पर जाएंगे यानि जोडने और गटाने पर उसके बाद जाएंगे सबसे पहला logic prime number का logic उसके बाद squares का logic उसके बाद cube का logic उसके बाद multiply या division का logic उसके बाद add या subtract का logic अगर इतने logic भी फैल हो जाते है तब फिर questions हमारा illogical होगा एमान्या होगा उसका कोई pattern नहीं होगा सबसे पहला logic तो हमें prime number का ही logic देखना है उसके बाद squares का logic देखना है उसके बाद cube का logic देखना है उसके बाद multiply या division का logic देखना है उसके बाद add या subtractor का logic देखना है हम अपने कोशों के और बढ़ते हैं पहला कोश्चन फीकिस तीन पान्टिप्लाई या डिवीजन के और जाना है अब हमने नमबर स्रिज्ट के तोपिक ने एक बात समझी ती अगर नमबर छोटा होता है तो multiply नहीं, division होगा हमें 21 से 7 बनाने के लिए divide by 7 करना होगा, जब हम 21 को 7 से भाग करेंगे, तब 3 आएगा तो हो सकता है, यहाँ पर भी divide by 7 कर रखा हो, अब हम 7 से divide करके देखते हैं, इसे क्या आता है 7, 8, 2, 56, 1, 4 7, 2, 14, इस questions का answer 82 2, दुबारा समझिए, हमने देखा 21, 3, 514 question mark, हमें सबसे पहले prime number का logic लगाना था, prime number तो नहीं है, उसके बाद हमें squares का logic लगाना था, square भी नहीं है, उसके बाद हमें cube का logic लगाना था, cube भी नहीं है, अब हम multiply and division पर जाएगे, multiply तो नहीं है क्योंकि हम 21 से 3 मनाना है, इसलिए हमने इसमें divide गया, 21 को divide गया साथ से, तब 3 मना इसी तरह हमने यहाँ पर साथ से divide गया 82 questions का answer, अब अगले questions को चलते है 18, 30, 36 questions mark सबसे पहले हमें prime number का logic देखना है, क्या यह prime number है prime number तो नहीं है, क्या यह squares है स्कॉर्स भी नहीं है, क्या यह cube है cube भी नहीं है, अब हमें multiply का logic लगाना है, 18 into 2, 18 2 ने 36, लेकिन हमें 30 बनाना है, minus 6 18 दूने 36 minus 6, 30 बचा इसी तरह हमें यहाँ करना हुआ 36 गोना 2, minus 6 36 दूने 72 22 मैं से 6 कम क्या, 66 इस questions का answer, क्योंकि इस questions में ना prime number का logic है ना squares का logic है, ना cube का logic है अब हमने multiply का logic लगाया 18 गोना 2, minus 6 18 दूने 36, 36 मैं से गया 30, 36 दूने बातर 22 मैं से 6 कम क्या, 66 अगले questions को बढ़ते हैं 17, 52, एक question मात फिर से, हमें सबसे पहले prime number का logic देगना है prime number का logic तो नहीं है क्या squares है, squares भी नहीं है क्या cube है, cube भी नहीं है अब हमें multiply के logic पर चलते हैं 17, 17 से हमें 52 मनना है इंटू 3, 17 त्या 51 और एक 52 17 त्या 51 और एक 52 इसी तरह यहाँ पर इंटू 3, पलस 1 एक त्या 3, और एक 4 इस questions का answer, 4 अगली question score बढ़ते है 3, 243, 5 question mark 243 3, 243, 5 question mark सबसे पहले, क्या यह prime number है prime number तो नहीं है क्या यह square है, squares भी नहीं है क्या यह cube है, cube भी नहीं है लेकिन हमें एक logic और दिख रहा है आपर, 3 की power के रूब में लिखा वया है, यहाँ पर 3 की power 5 हो रही है 5 इसका अंसर होगा 5 की power 5, 31, 25 देखे, 3 की power 5 3 का में, 3, 3, 3, 9 27, 23, 23, 23 24, 23 यानि, यहाँ पर 3 की power 5 ती इसी तरह हमें, यहाँ पर 5 की power 5 इस questions का अंसर, 31, 25 अगले question score बढ़ते हैं 20, 11, 102 question mark सबसे पहले हमें, prime number का logic देखना है क्या prime number का logic है, नहीं क्या squares का logic है, नहीं क्या cube का logic है, नहीं अब हमें multiply है, division पराना है अब 20 से 11 multiply का भी logic नहीं है क्योंकि number decrease हो रहा है number घट रहा है multiply हमेशा number के बढ़ने पर होती है अब यहाँ पर division का logic है अब 20 को हम divide करेंगे 2 से 20 को 2 से divide करा 10 और इसमें 1 add क्या 11 इसी तरह यहाँ पर करेंगे 102 डिवाइड बाई 2 पलस 1 इस questions का अंसर 52 102 को 2 से बाग करके 51 और पलस एक बावन अब हम next questions की और बढ़ते है सब फिर से बता रहा हूं सबसे पहले में prime number का logic देखना है उसके बाद हमें squares का logic देखना है उसके बाद हमें cube का logic देखना है उसके बाद हमे multiply या division का logic देखना है उसके बाद हमे add और subtract पुराना है अगर ये सब logic फैल हो जाता है फिर कोई questions illogical questions होगा जिसे हमाने क्या आते है हमने 5 questions कर लिया है अब अगले 5 questions के और बढ़ते है चाटा questions 121, 12, 25 questions mark सबसे पहले क्या prime number का logic है prime number का logic दो नहीं है क्या squares है बिल्कुल squares का logic हो सकता है क्योंगी ये number 11 का वर्ग है ये number 12 ये number 5 का वर्ग तो हो सकता है इसमें जिसका वर्ग हो उससे अगली संक्या हो यहाँ पर 11 का वर्ग रगता ये 12 यहाँ पर 5 का वर्ग है यहाँ छेण हो सकता है दोबारा समझे ये number 11 का वर्ग ये number 12 ये number 5 का वर्ग इससे अगला number 6 अगला questions 6, 222, 7 question mark क्या prime number का logic है नहीं क्या squares का logic है squares का logic भी नहीं है क्या cube का logic है बिल्कुल cube के आसपास का number है क्योंकि ये number 6 है और अगर हम इसमें 6 का cube पलस 6 कर दे 6 का cube 266 और 6 एड़ करो 222 हो सकता है इस number का cube करके यही number एड़ करके अगला number बनाया गया हो 6 का cube 266 और 6 222 क्या यहाँ पर भी सही बैट रहा है 7 का cube 313 पलस 7 350 7 का cube 313 पलस 7 350 इस questions का answer 350 अगले questions score 25 125 36 questions 1 क्या cube का logic है prime number का logic तो नहीं है क्या squares का logic है क्या cube का logic है बिल्कुल देखें 5 का square और 5 का cube तो हो सकता है यहाँ पर 6 का square हो और यहाँ पर 6 का cube हो 6 का cube जैसे कि हमने भी पता गया 6 का cube 200 सोड़ा next question यह ओर 28 27 question mark prime number का logic तो नहीं है विसे analogy के topic में prime number का जो logic है वो बहुत कम use होता है बहुत कम use होता है ना के बरापर एक आद question साथ है prime number के logic से analogy में ज्यादा था squares और cube का logic और multiply और division का logic लगता है अब देखिए क्या यह number squares के आसपास है क्या यह number cube के आसपास है बिल्कुल यह cube है इसे हम 2 का cube लिख सकते है इसे हम 3 का cube लिख सकते है इसे हम 3 का cube पलस 1 2 का cube उससे अगले number का cube करके एक आड़ किया इसी तरह यहाँ पर 3 का cube था इससे अगले number का cube करके एक आड़ करें 3 से अगला number 4 4 का cube 64 और 65 इस question का answer इसे दोबार समझे यहाँ पर 2 का cube था यह number 3 का cube पलस 1 28 तीन का क्यूब पलस वन यह दो का क्यूब इससे अगले नंबर का क्यूब करके वन एड़ करके 65 इसकोशन का अंसर अगले कोशन कोशन को पड़ते हैं इनचेस एकसी सो क्या यह नंबर डिरेक्ट असकार्ष दिख रहे हैं बिल्कुल साथ का वर्ग नो का दसका अब पताएगा साथ से नो दस से बारा साथ से दो बड़कर नो दस से दो बड़कर बारा बारा का वर्ग यानि 114 इसकोशन का अंजर अनलोजी के कोश्ट टोपिक के कोश्ट को करने के लिए हमारे पास क्यूब और स्कॉर्स बहुत अच्छे से याद होने चाहिए क्यूब और स्कॉर्स का ही अधिकतर खेल इन टोपिकों में जैसे कि आप देख रहे हो ज्यादर तर क्यूशन से यहां से देखें यह स्कार्ष का लोजिक ता यह क्यूब का की क्यूब के लोजिक लगा तो यह चाहिज कि अथे हैं किसकी करें के लोगते है अब हम अगले questions के और बढ़ते हैं हमने 10 questions कर लिया है अब अगले 5 questions के और बढ़ते हैं 11 questions 14 9 26 questions सबसे पहले क्या prime number का logic है prime number का logic नहीं है क्या squares का logic है squares का logic भी नहीं है क्या cube का logic है cube का logic भी नहीं है तो पक्का multiply या division का logic होगा सबसे पहले number decrease हो रहा है number 14 से 9 हो आए number घट रहा है तो multiply का logic तो नहीं होगा पक्का divide का logic होगा अब हम 14 को कहसे divide करें जो 9 में असपास आई इसका half करते है यानि से 2 से divide करते है जब हम 14 को 2 से divide करें करें साथ आएगा लेकिन हमें 9 बढ़ाना है तो इसमें plus 2 एड़ करते हैं देखें चोदा को 2 से divide किया साथ पलस 2 नो बनिया अब इसी तरह यहां देखते हैं 26 को 200 डिवाइड 13 पलस 2 पंदरा इसको संस का अंसर आ गया हमें चोदा से 9 बढ़ाना था हमने चोदा का हाफ किया हाफ करते हैं दो से divide करके चोदा का हाफ साथ साथ में 2 एड़ कर दिया नो अब हमने ऐसे ही आ कि 26 का हाफ 13 और पलस 2 15 अगला questions चार का ग्यूब 64 और उसमें चार जोड़कर 68 कर दिया किसी तरह यहां पर पांच का ग्यूब पलस 5 पांच का ग्यूब 125 और 5 130 चार से 5 अब ये किस क्यूब के आसपास है ये साथ के क्यूब के आसपास है साथ का ग्यूब पलस साथ साथ का ग्यूब 343 और साथ 350 चार से 5 हुआ साथ किस से हुआ होगा चे से यहां क्या आएगा चे का ग्यूब पलस 6 चे का ग्यूब 266 और 6 222 इस questions का answer next 98100 question mark क्या कुछ समझा रहा है क्या किसी क्यूब के असपास है बिल्कुल 9 9 का क्यूब करो 9 का स्क्राइर करो sorry 9 का स्क्राइर 81 और यहां बढ़ाना की तरह में 80 तो हम क्या करेंगे 9 का वर्ग माइनस 1 नो का वर्ग 81 में से कम क्या 80 अब ऐसे ही यहां पर करना होगा सो का वर्ग माइनस 1 सो का वर्ग होता है 10,000 दस जार में से एक कम क्या 999 इस question का answer next पांच 125 साथ question mark क्या कुछ समझा रहा है क्यूब का लोजिक है बराइन नमबर का लोजिक टो लगी नहीं रहा स्क्वैर्स का लोजिक हो सकता है एक क्यूब का लोजिक हो तो पांच dot पांच का क्यूब होता है एक सो 25 लेकिन 5 से बढ़ा गया है 124 इसमें से माइनस एक कर दो इसी तरह यहां पर साथ का चूब माइनस 1 साथ का चूब 340 340 में से एक कम क्या 300 देडिस इसको संसा आंसर नेक्ष्ट आठ बारा छे कोस्टन बार अब यह को संस इसमें प्राइम नंबर वा लोजिक नहीं है स्कॉर्स का लोजिक नहीं है क्यूट का लोजिक नहीं है हो सकता है मल्टिपलाई का लोजिक हो 8 से 12 आठ से 12 बनाना है हमें हम कर सकते हैं 8 इंटू 1 आठीकम 8 और पलस 4 आठीकम 8 और 4 बारा अब इसी तरह हमें यहां पर यह करना होगा मल्टिपलाई 1 और पलस 4 छेकम 6 और 4 दस लेकिन हमारे ओप्शन में 10 आंसर ही नहीं है हमें यहां पर कुछ और सोचना होगा 8 से 12 डिरेक्ट बनाना है हमें 8 इंटू 1.5 आठी मल्टिपलाई 1.5 से करिए 8 की मल्टिपलाई 1.5 से करने पर 12 बनता है अब इसी तरह 6 की मल्टिपलाई 1.5 से करने पर इस कोइसंस का आंसर नो होता है अगर कभी कभी इस questions में answer options में 10 भी होता तो हमें किस option को priority देनी थी यह समझे इस no answer जो हमारा है वो direct multiply से है लेकिन जो हमारा answer 10 आ रहा है वो multiply और plus से आ रहा है लेकिन plus का logic हम बाद में रेखते हैं तो हमें पहले direct multiply को priority देनी है तो अगर दोनों option होते हैं तब भी हमारे questions का answer no होना चाहिए क्योंकि हमें सबसे फारे direct multiply को priority देनी थी अब हमारे 15 questions हो चुगया है अब हम next questions के और पड़ते हैं हम 15 questions कर चुगया है अब अगले 5 questions करते हैं अब इन 5 questions में कुछ questions illogical है कभी आप यह सोच लोगी illogical लिखवा तो देतो हों questions नहीं करवाते हों अब इसलिए मैंने दो दिन questions illogical डाले हैं इसमें इस बार देखें जैसे सोड़ो questions है 75, 84, 53, 62, 63 question mark इसमें कोई भी logic कांट नहीं करेगा ना प्राइम नंबर का लोगिक ना स्कार्स का लोगिक ना क्यूब का लोगिक ना मल्टिप्लाइड डिविजन का लोगिक हमारे हर नंबर में से 2 कम करके लिख रखा है साथ में से 2 कम क्या 5, 5 में से 2 कम क्या 3, 8 में से 2 कम क्या 6, 4 में से 2 कम क्या 2, अब इसी तरह यहां पर होगा हर number में से 2-2 कम कर रखा होगा 4 में से 2 कम करके 2 6 में से 2 कम करके 4 7 में से 2 कम करके 5 3 में से 2 कम करके 1 अब हम अपने option देखते हैं 24-51 24-51 हमारा option being इस questions का right answers next questions ये questions भी SI है इसमें भी SI illogical pattern है देखे इसमें क्या है plus 1 3 में 1 add गया 4 2 में 1 add गया 3 6 में 1 add गया 7 5 में 1 add गया 6 यानि हर number में 1 एक एक जोड़ रखा है अब इसी तरह यहां पर हो रहा होगा plus 1, 1, 1, 1 4 में 1 add गया 5 6 में 1 add गया 5 7 में 1 add गया 6 में 1 add गया 7 7 में 1 add गया 8 3 में 1 add गया 4 5, 7, 8, 4 हमारा इस questions का right answer option D next questions को राते हैं next questions 335, 266, 987 questions मार इस questions में prime number का logic तो नहीं है क्या squares का logic है? नहीं क्या cube का logic है? नहीं तो हो सकता है multiply या division का logic हो लेकिन यहाँ पर multiply और division का logic भी काम नहीं करेगा 335 को कहसे divide करे 260 मन जाएं या 335 की कहसे multiply करे 260 मन जाएं तो हो सकता है add या subscribe का logic काम कर रहा हो अब 335 में add तो नहीं होगा तो हो सकता है कम कर रखा हो 335 में से 260 गटागर यानि 119 कम क्या है 335 में से 119 कम क्या है तब 260 मन जा हो सकता है यहाँ पर भी 119 कम क्या हो? जब हम 987 में से 119 कम करते है तब 888 आता है तो हो सकता है इस questions का answer भी हो यानि इसमें 119 कम कर रखा है इसमें लोजिक सब्स्ट्रेक्ट का लोजिक है तीन सो पैसिस में से 119 कम करके दो सोड़ा 980 में से 119 कम करके 888 next questions 3369 question mark 14 सबसे पहले prime नमबर का लोजिक तो नहीं है squares का लोजिक भी नहीं है cube का लोजिक भी नहीं है हो सकता है multiply यह division का लोजिक को अब हम देख रहा है number decrease हो रहा है number घट रहा है इसलिए division का लोजिक हो सकता है multiply गा तो नहीं हो बनता है अब इस नंबर को कह से डिवाइड करें किस नंबर को साथ से डिवाइड करें ताकि 14 बन जाए इस नंबर को किस नंबर को साथ से डिवाइड करें ताकि 14 बन जाए अब हम ओप्सन देख सकते हैं अठाणमा को साथ से डिवाइड करने पर 14 आता है इसलिए इसकोस्टन का अंसर 98 यहां पर 98 रखना हुआ 98 को जब हम साथ से डिवाइड करेंगे तो 14 आएगा इसमें इसलिए है अगर हम इन तीनों नंबर की गुना करके देखते हैं चेंतिया अठारा अठारा पंजे 90 यानि इन नंबर की आपस में गुना कर रखिया इसी तरह यहां पर होगा छेदोनी 12 और 12 तिया 36 इसकोस्टन का अंसर 36 जैसे कि हम आप सब को बता रहे हैं यह हैं यह 32 की बहुत प्रैक्टिस करने होती है हम्दो ड हैं गयं कमी करहा हैं 25 यह ऐख चैस्टर के भी स्कॉशं करें हैं हमबर सरी के 20 कोस अको यह एकक्स्ट्रा को करनी है तो विडू के डिस्क्रिप्शन में जो हमारे टेलीぜ ग्रूप के चैनल का लिंक है तो उसे आप फूलो कीजिए